Hello everyone, this is Alix Smith, welcome to knowledge the ambition. स्वागत है आपका नॉलेज द ambition के इस सेशन में। यहाँ पर हम कर रहे हैं Himachal Pradesh road transport conductor के रिगार्डिंग कुछ हमारे इंपॉर्टेंट ट्रैफिक रूल्स, जो कि हमारे पार्ट फाइव है। इससे पहले की वीडियोस अगर आपने नहीं देखी है तो वीडियो सेक्शन में जाके ज़रूर देख लीजिएगा। अगर आप HRTC CONDUCTOR की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो आपके यहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशन और ट्रैफिक साइन डिस्कस किए जा रहे हैं, तो आप उन वीडियोज़ को ज़रूर देखिएगा और आपको playlist सेक्शन में वो वीडियोस मिल जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। तो शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। आज हम कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। कौन से? आपके Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 का, जो आपका Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 का है, तो उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम का पार्ट बन सकते हैं। तो सभी पोर्शन को हम यहाँ पर लेके चलेंगे, कोई भी पोर्शन आपका छूटना नहीं चाहिए, तो सभी को एक साथ लेके चलेंगे। तो आज इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, आपको क्वेश्चन को ध्यान से सुनना है। पूछा गया कि यदि कोई व्यक्ति परिवहन की बसों में बिना टिकट यात्रा करता है तथा जांच के दौरान टिकट दिखाने से इनकार करता है तो हिम-, उसे Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 के किस सेक्शन के तहत जो है सज़ा का प्रावधान किया जाता है? तो इसका सेक्शन फाइव के तहत, सेक्शन सिक्स के तहत, सेक्शन सेवन के तहत या सेक्शन एट के तहत। ये जो आपके सेक्शन यहाँ पर बताए गए हैं ये Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 के बताए गए हैं। तो आपको बताना है किस सेक्शन के तहत जो है यदि कोई व्यक्ति परिवहन की बसों में बिना टिकट यात्रा करता है तथा जांच के दौरान वो टिकट दिखाने से इनकार करता है, या फिर आपका जो जांच का कार्यकारी है या आपका कर्मचारी है उससे कोई भी आप झड़प करता है तो उसे किस सेक्शन के तहत सजा का प्रावधान किया गया है? तो सेक्शन सेवन जो आपका Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 का सेक्शन सेवन है उसके तहत उसे सजा का प्रावधान किया जाएगा। उसे एक माह की सजा या फिर जुर्माना या फिर दोनों आपके लग सकते हैं। तो आपको याद रखना है सेक्शन सात के तहत ये प्रोविज़न किया गया है आपका। नेक्स्ट आपका पूछा गया है कि यदि परिचालक नियमानुसार टिकट का आवंटन नहीं करता है तो उसे Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 के किस सेक्शन के तहत सजा का प्रावधान है? अब हमने पहले बात कर ली किसकी, आपका यदि कोई व्यक्ति बिना टिकट के यात्रा करता है। अब हम बात करते हैं यदि कोई परिचालक नियमानुसार जो है टिकट का आवंटन नहीं करता है तो उसे हिमाचल प्रिवेंशन जो आपका Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 के किस सेक्शन के तहत जो है आपका सजा का प्रावधान किया गया है? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी यानी सेक्शन सात के तहत।
जो आपका प्रिवेंशन, ये आपका prevention of ticketless travel act 1976 है, इसके सेक्शन सात के तहत जो है यदि कोई परिचालक नियमानुसार टिकट का आवंटन नहीं करता है या टिकट के आवंटन में लापरवाही करता है या फिर जो है गलत टिकट का आवंटन करता है आपके पैसेंजर्स को और वो पकड़ा जाता है, तो सेक्शन सात के तहत जो है उसे सज़ा का प्रावधान किया गया है इस एक्ट के। तो आपको याद रखना है उसे एक माह की सज़ा और जुर्माना या फिर दोनों लग सकते हैं। तो ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका पूछा गया है कि Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 के किस सेक्शन के तहत जो है बिना टिकट यात्रा करने पर प्रतिबंध का प्रावधान है। अब पहले हमने बात कर ली किस चीज़ की, कि यदि कोई यात्री बिना टिकट यात्रा करता है तथा जांच के दौरान जो है वो टिकट दिखाने पर मना करता है या फिर कर्मचारी से झड़प करता है तो उसे सज़ा का प्रावधान किस सेक्शन के तहत है, सेक्शन पाँच के तहत। अब हम बात करें यदि किस सेक्शन में जो है आपके इस एक्ट के किस सेक्शन में जो है बिना टिकट यात्रा करने पर प्रतिबंध का प्रावधान किया गया है, यानी संक्षेप में बताया गया है कि बिना टिकट यात्रा करना जो है आपका दंडनीय होगा, तो किस सेक्शन में ये कहा गया है। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए यानी सेक्शन चार के तहत Himachal Pradesh prevention of ticketless travel, इस नाम को आप रट लीजिए, Himachal Pradesh Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976, तो इसके सेक्शन चार के तहत जो है बिना टिकट यात्रा करने पर प्रतिबंध का प्रावधान किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। पूछा गया है कि Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 के किस सॉरी के सेक्शन दो में क्या निर्दिष्ट किया गया है। आपको बताना है हिमाचल प्रदेश जो आपका प्रिवेंशन ऑफ टिकटलेस ट्रैवल है इसके सेक्शन दो में क्या निर्दिष्ट किया गया है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं, किराए के भुगतान पर टिकटों की आपूर्ति करना, बिना टिकट यात्रा करने पर प्रतिबंध लगाना, टिकटों की प्रस्तुति या परिभाषा। तो आपको याद रखना है, आपको ध्यान देना है इस बात पे कि Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 के सेक्शन दो में क्या निर्देश किया गया है, यानी क्या आपका दिया गया है। तो ये दिया गया आपका परिभाषा, जो आपकी परिभाषा है किस चीज़ की, Himachal Pradesh prevention of ticketless travel act 1976 की परिभाषा को निर्दिष्ट किया गया है इस एक्ट के सेक्शन टू में, तो आपको याद रखना है। तो इसमें जो आपके सेक्शन हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं, सेक्शन चार, इसमें टिक, बिना टिकट यात्रा करने पर प्रतिबंध, सेक्शन आपका सात जहाँ आपका परिचालक नियमानुसार टिकट का आवंटन नहीं करता है तो सजा का प्रावधान, और सेक्शन पाँच जो आपका बिना टिकट यात्रा करता है कोई यात्री और कर्मचारी से झड़प करता है और टिकट दिखाने से इनकार करता है तो सेक्शन पाँच के तहत तो ये सज़ा का प्रावधान किया गया है। और इन तीनों में जो आपका सज़ा का प्रावधान किया गया है वो आपका एक माह की सज़ा और साथ ही में जुर्माना या फिर दोनों आपके लग सकते हैं। तो ऐसा प्रोविज़न है आपका 1976 के इस एक्ट में, तो आपको ये सभी याद रखने हैं, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
और नेक्स्ट हम आज की वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट साइंस देखेंगे कि इन साइंस का आपका अर्थ क्या होता है। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, साइंस आपके सामने दिए गए हैं, आपको साइंस को पहचान लेना है और मैं आपको बताता हूँ कि कौन से साइन का आ, क्या अर्थ है, आपको ध्यान देना है। अगर आपको पता है तो वेल आपको रिवीजन हो जाएगा। आपका जो पहला साइन है, अगर आपको ये कहीं पर दिखाई देता, आपको एग्जाम में ये पूछ लिया जाता तो इसका अर्थ होता है आपका नो एंट्री, यानी एरो के ऊपर आपका ये रेड क्रॉस बना हुआ है, रेड गोले में क्रॉस बना हुआ है, तो इसका आंसर, इसका आपका अर्थ होता है स्ट्रेट प्रोहिबिटेड, यानी सामने जाना मना है या फिर नो एंट्री, एंट्री नहीं है। और नेक्स्ट आपको अगर ऐसा साइन दिखता है वन एरो विदाउट कट के और एरो बड़ा आपका ये कट में रेड डॉट रेड रिंग में, तो इसका राइट आंसर होता है वन वे साइन, यानी एक तरफा रास्ता। एक तरफा रास्ता के लिए जो है ऐसा आपको साइन देखने को मिलेगा। और जो आपका वन वे साइन, आपको चाहे ये साइन मिले चाहे ये साइन मिले दोनों तरफ को, तो ये दोनों का अर्थ होता है आपका वन वे साइन, यानी रास्ता एक तरफा है, यानी आपका दूसरी तरफ की गाड़ियाँ इस तरफ से नहीं जा सकती। तो नेक्स्ट आपका, अगर आपको ऐसा कोई साइन देखने को मिले जहाँ पर दोनों एरोज के ऊपर आपका ये रेड डॉटेड आपका सॉरी रेड कलर में ये आपका सर्कल देखने को मिले दोनों एरोज में के ऊपर, तो इसका अर्थ होता है आपका vehicle prohibited in both direction, यानी दोनों डायरेक्शन में गाड़ी की आवाजाही मना है, यानी दोनों डायरेक्शन में, यानी गाड़ी की आवाजाही मना है, गाड़ियाँ वहाँ पर नहीं जा सकती, ना इस तरफ की ना उस तरफ की। तो नेक्स्ट आपका यहाँ पर साइन दिया गया है आपका एक two wheeler plus four four wheeler, इनके ऊपर आपका ये रेड सर्कल दिया गया है, तो ये इसका अर्थ होता है आपका ऑल मोटर व्हीकल प्रोहिबिटेड, यानी सभी प्रकार के जो मोटर व्हीकल है उनकी आवाजाही मना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर दिया गया है एक ट्रक है, उसके ऊपर आपका ये रेड सर्कल दिया गया है, इसका अर्थ है आपका ट्रक प्रोहिबिटेड, यानी ट्रक की आवाजाही इस तरफ से मना है। नेक्स्ट हम साइन की बात करते हैं। नेक्स्ट आपका साइन है बैलगाड़ी। बैलगाड़ी के ऊपर अगर आपका रेड डॉटेड या आपका रिंग देखने को मिलता है आपको रेड सर्कल, तो इसका अर्थ होता है बुलॉक कार्ट प्रोहिबिटेड, यानी तांग, ये जो आपके बुलॉक कार्ट होते हैं, यानी जो जानवरों की गाड़ी होती है, तांगा गाड़ी होती है, तो उसकी आवाजाही मना है। और साथ ही में ये दूसरा भी आपका यही है जो तांगा प्रोहिबिटेड, यानी जो आपकी बैलगाड़ी होती है, तांगा गाड़ी होती है, तो उनकी आवाजाही मना है। इस प्रकार के साइन में ये निर्दिष्ट किया जाता है। नेक्स्ट आपका हैंड कार्ट प्रोहिबिटेड है, इस साइन को आप गौर से देख लीजिए। अगर इस प्रकार का साइन मिलेगा आपको देखने को तो इसका अर्थ होता है हैंड कार्ट प्रोहिबिटेड, यानी जो आपके हाथ गाड़ी होती है उसकी, उसको, उसके ऊपर प्रतिबंध है, यानी हाथ गाड़ी यहाँ से नहीं ले जा सकते आप। नेक्स्ट आपका अगर साइकिल के ऊपर आपका ये रेड सर्कल देखने को मिलता है तो इसका अर्थ होता है साइकिल प्रोहिबिटेड, यानी साइकिल की आवाजाही मना है। और जो आपका अगर व्यक्ति, कोई व्यक्ति का चित्र बना हुआ है, इस प्रकार का साइन बना हुआ है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो इस प्रकार का, तो इसका मतलब होता है पेडेस्ट्रियन प्रोहिबिटेड, यानी पैदल चलने वाले यात्रियों की आवाजाही मना है इस तरफ से। और यहाँ पर नेक्स्ट आपका दिया गया है यदि एरो, एरो राइट तरफ को मुड़ा हो आपका, किस तरफ को, दाईं तरफ को, तो इसका अर्थ होता है आपका राइट टर्न प्रोहिबिटेड, यानी आप जो है चलते समय अगर रास्ते में ऐसा कोई साइन दिखाई देता है, एग्जाम में आपसे ये पूछ लिया जाता है, तो इसका अर्थ होता है आपका राइट टर्न प्रोहिबिटेड, यानी दाएं मुड़ना मना है। तो इस प्रकार के एरो में अगर दाएं की तरफ एरो बना है तो मतलब दाएं मुड़ना बना है, मना है। यदि बाएं की तरफ इसमें एरो बना होता है, यानी इस प्रकार का एरो बना होता, तो इसका मतलब है आपका बाएं मुड़ना मना है। तो आपको याद रखना है, राइट एरो हुआ, राइट तरफ को एरो हुआ तो आपका राइट टर्न प्रोहिबिटेड, और लेफ्ट तरफ को आपका एरो हुआ तो लेफ्ट टर्न प्रोहिबिटेड। तो आपको इन सभी साइंस को ध्यान से देखना है और ध्यान से आपको इनकी पहचान कर लेनी है, ताकि एग्जाम में अगर आपसे सिंबल्स या साइंस से कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो आपको इन सभी साइंस के बारे में पता होना चाहिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो आप तक रेगुलरली पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, best of luck for your bright future.